Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. Guys, जैसे कि आपको मैंने बोला था कि फ़र्स्ट यूनिट के बाद हम सेकेंड यूनिट को स्टार्ट कर लेंगे। सो, अब मैं आप लोगों को बताऊं कि ये चार टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो इन चार टॉपिक्स में एक बात ध्यान रखने वाली है कि हम इन चारों टॉपिक्स को थोड़ा अलग-अलग करके पढ़ेंगे, क्योंकि ये चारों टॉपिक्स आपके बहुत वास्ट है और इन सभी पर सेपरेट क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम यूनाइटेड नेशन को कवर करेंगे। सो यूनाइटेड नेशन के बाद हम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन लगा लेंगे। मैंने ये सोचा था कि आप लोगों को एक ही वीडियो में मैं टू टू पार्ट्स जैसे ये है यूनाइटेड नेशन और डब्ल्यू टी ओ ये पढ़ा दूंगी, बाद में ब्रिक्स एंड टी एन सीज पढ़ा दूंगी। लेकिन ये जो है दो चार, ये चारों टॉपिक्स आपके बहुत बहुत वास्ट है, तो इनको आप सेपरेट ही पढ़ो तो ज़्यादा बेटर है। सो बिना लेट करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. आपका आता है आपका यूनाइटेड नेशंस। देखो यूनाइटेड नेशंस सब जानते हैं कि है क्या, ठीक है। अब वैसे भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो यूनाइटेड नेशन को आपने जो ट्वेल्थ क्लास से पढ़ा है कि पहले लीग ऑफ नेशन था, फिर यूनाइटेड नेशन बना, उससे पहले ये था ही नहीं। तो ये चीज़, अब ये पूरा जो प्रोसेस है ना, आप ये पूरा प्रोसेस आप पढ़ोगे बहुत ज़्यादा डीपली कि भाई बेसिक जो यूनाइटेड नेशन था वो हमारा था क्या। देखो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो राष्ट्र संघ का स्थान था ना, लीग ऑफ नेशन का, वो यूनाइटेड नेशन ने ले लिया, रा-, संयुक्त राष्ट्र ने, ठीक है। सैन फ्रांसिस्को में चार्टर के जो निर्माता थे ना, उन्होंने संयुक्त राष्ट्र के भवन की नींव रखी थी कि भाई अब जो है आप संयुक्त राष्ट्र बना दो, क्योंकि अगर फर्स्ट वर्ल्ड, ये माना जाता है कि अगर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूनाइटेड नेशन होता तो भाई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर होती ही नहीं, ये इतना सब कुछ बढ़ता ही नहीं, क्योंकि यूनाइटेड नेशन का काम ही है पीस बनाना, शांति बनाना। तो फिर उन्होंने जो थे फ्रांसिस के चार्टर के बाद जो निर्माता, चार्टर के निर्माता थे, उन्होंने यूनाइटेड नेशन के पूरे भवन को, स्ट्रक्चर को बनाया। उसके बाद इसमें कुछ तात्विक नवीनता और संशोधन भी किए गए थे। संयुक्त राष्ट्र के आकार को अंतिम रूप देने के लिए ना फरवरी 1945 में एक सप्ताह के लिए याल्टा में तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल, चर्चिल हैं और अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट हैं, ठीक है। और सोवियत संघ के साम्यवादी पार्टी के महासचिव कौन है? जोसेफ स्टालिन। इनके बीच में बैठक हुई थी, ठीक है, कि भाई इन तीनों ने बैठक करी आपस में और ये बोला कि तीनों ने बहुत बड़े, ये तीनों ही बहुत बड़े बड़े मंत्री थे और ये एक दूसरे की इच्छाओं का सम्मान करने के लिए इन्होंने यूएन में इसको बिल्कुल सर्वसम्मति से स्वीकार करा कि हाँ हम तीनों आपस में एक दूसरे के जो बातें हैं उनको मानते हैं, हम बिल्कुल इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट करते हैं ताकि हमारा जो यूएन का ये सारा प्रोसेस है ये ढंग से चल सके, ठीक है। 25 अप्रैल 1945 का टाइम आया और उसमें डोम्बार्ट, ऑक्सन और याल्टा में प्रस्तावों के जो समर्थन थे ना उसके लिए सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन का आयोजन किया गया था। ये आपने ट्वेल्थ में पढ़ रखा है।
ठीक है? उसके साथ साथ सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन जो था, उसमें 50 सदस्य राज्य भाग लिया था, जिसमें प्रतिनिधियों ने संयुक्त राष्ट्र चार्टर को स्वीकार कर लिया था। 50 देश के 50 प्रतिनिधि जो रिप्रेजेंटेटिव थे, उन्होंने यूएन को एक्सेप्ट किया कि हाँ यूएन अब बन गई है, ठीक है, हम इसको एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, इस तरीके से विश्व के सभी भागों के लिए एक इंटरनेशनल पीस और सेफ्टी के लिए जो बनाने की एक एक वो थी इंस्टीट्यूशन, वो थी हमारी संयुक्त राष्ट्र, जिसको 26 जून 1945 में ही स्थापित किया गया। मतलब इसका संगठन हुआ था, संगठन की स्थापना हुई थी यूनाइटेड नेशन की। ठीक है, अब आते हैं यूनाइटेड नेशन की आगे की कुछ बातें जो ध्यान से हमें सुननी है। देखो, चार्टर अपनाए जाने के बाद ना लंदन के जो वेस्टमिंस्टर सेंट्रल हॉल था ना, उसमें महासभा के पहले अधिवेशन के साथ ही 10 जनवरी 1946 को, मतलब एक साल बाद ही यूएन का उद्घाटन हो गया था। ठीक है, फिर युद्ध के उतार चढ़ाव के बीच में ही ये बात बहुत मतलब असाधारण सी हो गई थी, क्योंकि 1945 का टाइम आप जानते हैं कोल्ड वॉर का टाइम है, और इस टाइम भी विचारधाराओं की जो लड़ाई थी वो चल रही थी, मतलब थर्ड वर्ल्ड वॉर होने के चांसेस भी हो सकते थे, लेकिन हुए नहीं। ठीक है, तो फिर जो है कि मतलब युद्ध के परिणामों के और इंटरनेशनल रिलेशन का जो फ्यूचर था ना, उसके संबंध में बहुत तीन बड़े देश थे, उसमें यथार्थवादी पर्सपेक्टिव, रियलिज्म पर्सपेक्टिव की पूरी मतलब एक तरीके से निश्चितता उसके होने के बावजूद भी वह इंटरनेशनल ग्रुप्स के लिए एक सामान्य सर्वसम्मति पर पहुँचने का उन्होंने समर्थन किया था। ठीक है, कि मतलब वो ये वाली बात बताना चाह रहे हैं कि इतना सब कुछ प्रॉब्लम्स होने के बाद, इतना सब कुछ इकट्ठा होने के बाद भी हम लोगों ने एक बिल्कुल एंड में पहुँचने की कोशिश करी है। हालांकि ये जो चार्टर था ना, एक आदर्श दस्तावेज बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन ये पूरी वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा स्वाभाविक रूप से अपनाया गया था, क्योंकि सबने ये मान लिया था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में कितना हंगामा हुआ, कितनी बर्बादी हुई, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में उससे ज़्यादा बर्बादी हुई। फिर ये सब मान चुके थे कि शीत युद्ध के बाद अगर थर्ड वर्ल्ड वॉर हुआ तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि शीत युद्ध का मतलब ये था विचारधाराओं की लड़ाई, और जो विचारधाराएँ उसके अंदर थी यूएसएसआर और यूएसए, वो दोनों ही बहुत ख़तरनाक थी, दोनों ही इतनी ज़्यादा ख़तरनाक थी कि उनको बहुत अच्छे से वेपन्स का और बाकी सब चीज़ों का यूज़ करना आता था कि हाँ कैसे यूज़ करना है। ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन को एक्सेप्ट करने के बाद ये सारी चीज़ें हुई थी। उसके बाद जो था हमारा यूनाइटेड नेशन का उदय हो गया। अब हम पढ़ेंगे यूनाइटेड नेशन का उदय। यूनाइटेड नेशन का उदय का मतलब हो गया emergence of the United Nation या फिर rise of the United Nation. देखो 1941 का टाइम था जब अमेरिका के जो तत्कालीन राष्ट्रपति रूजवेल्ट थे और ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन, चर्चिल थे, इनकी मुलाकात हुई थी। कहाँ पर? अटलांटिक चार्टर प्रस्तुत करने के लिए हुई थी। ठीक है, जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री थी ना, उनके आकांक्षा थी कि वो एक प्रभावी इंटरनेशनल ग्रुप्स की स्थापना करें। मतलब इन लोगों ने ये सोच लिया था, इन्होंने भी और इन्होंने भी, कि भाई अब जो है ना हमें इस चीज़ की स्थापना करनी है। तो ये जो है बेसिक, आप पहले संयुक्त राष्ट्र का उदय लिखेंगे, देन उसके बाद आप लिखेंगे आप क्या, आपका संयुक्त राष्ट्र, ठीक है? तो पहले आप संयुक्त राष्ट्र का उदय ही लिखेंगे। तो ये चीज़ बताई जा रही है कि 41 में इन लोगों ने सोच लिया था। क्योंकि जब हमारा जो था फ़र्स्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई थी तो भाई उसमें देखा गया कि कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई थी। तो इन दोनों ने आपस में बातचीत करके इन चीज़ों को ढूंढ लिया था। ब्रिटिश प्रधानमंत्री जो थे हमारे, उन्होंने ये चीज़ रखी कि भाई जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट के बेस पर लड़ाई झगड़ों को सुलझा सकती है, उस चीज़ की हमें स्थापना करनी चाहिए। क्योंकि सबने यही बोला कि अगर फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर में लीग ऑफ़ नेशन कोई पावर होती उसके पास तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात ही नहीं होती, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो ही नहीं पाता। ठीक है, फिर उसके बाद जो था, एक जनवरी 1942 आया और उसमें अटलांटिक चार्टर के जो आदर्श थे, उनको तब भी और बढ़ावा मिला था जब संयुक्त राष्ट्र उद्घोषणा पर न सिर्फ़ चर्चिल और रूजवेल्ट ने, बल्कि सोवियत संघ और चीन के प्रतिनिधि जो थे मतलब रिप्रेजेंटेटिव्स, उन्होंने भी सिग्नेचर करे थे कि हाँ हम भी खुलेआम से एक्सेप्ट करते हैं कि एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट होनी चाहिए जो लोगों के लड़ाई झगड़ों और सब चीज़ों को रोक सके। ठीक है? उसके बाद धीरे धीरे टाइम बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया और फिर 1946 में लीगली एक्सेप्ट कर लिया गया कि जो हमारी यूनाइटेड नेशन है वो बिल्कुल सच्ची में है। ठीक है? अब इसके आगे की बात है <clears throat> कि सॉरी स्टूडेंट थोड़ा मेरा जो गला है वो ख़राब हो रहा है। आपको अगर समझ नहीं आएगा तो कोई इशू नहीं है, आपके लिए और भी फैसिलिटीज़ हमने रख रखी हैं, जैसे कमेंट बॉक्स है या टेलीग्राम चैनल है तो आप मुझे उस पर कंफर्म कर लेना अपनी सभी चीज़ें। ठीक है, अब बात आती है यहाँ पर आई सी ए ओ की rise of the United Nations ठीक है तो मतलब भाई इसका जो था ये क्या बोलते थे कि भाई मैं मैं क्या मतलब इसमें मतलब ये बोला rise of the United Nation में I C A O International Civil Aviation Organisations का क्या काम था? इसने निर्माण हुआ था शिकागो में और इंटरनेशनली लोगों को, लोगों की जो लड़ाई झगड़े इन सब लोगों को रोकने के लिए और जुलाई 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के बाद International Monetary Fund IMF IMF तो आपने देख ही रखा है, इसका ये लोगो भी मैंने लगाया है कि ताकि आप लोगों को थोड़ा अच्छा समझ आ जाए। उसके पुनर्निर्माण भी हुआ और फिर आईबीआरडी के आधार पर इसको तैयार किया गया। IBRD International Bank for Reconstruction and Development, World Bank का ही छोटा भैया, ठीक है। तो मतलब इस बेस पे कि ये जो है, ये ये बताना चाह रहे हैं कि जब यूनाइटेड नेशन बना तो उसके बिहाफ पर हमें सभी चीज़ों को, अब ऐसा तो नहीं है कि दुनिया में सिर्फ लड़ाई झगड़े हैं, पैसा भी है, ट्रेड है और भी बहुत सारी चीज़ें। तो वर्ल्ड बैंक के ज़रिए इन सब चीज़ों के ज़रिए हमने इन सब चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से बनाया, बिल्कुल क्लियरली बना दिया कि हाँ जी अब जो है लोग यहाँ पर रहकर बैठकर सब कुछ अपना काम आराम से कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, सो ये था आपका टोटल पूरा कि यूनाइटेड नेशन का उदय कैसे हुआ। अब आता है यूनाइटेड नेशन की संरचना, स्ट्रक्चर क्या था उसका। भाई देखो स्ट्रक्चर में सभी जानते हैं कितनी चीज़ें शामिल थी, पूरी छः चीज़ें शामिल थी। तो 26 जून 1945 का टाइम था और संयुक्त राष्ट्र ने अपने छः अंग बना लिए थे, क्योंकि जैसे होता है ना स्कूल में है, असेंबली के लिए अलग टीचर होगा, पढ़ाने के लिए अलग टीचर हैं, सब सब्जेक्ट्स के अलग टीचर हैं, टीचर्स के अलग अलग वो है जो आपका स्टाफ रूम होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें। उसी हिसाब से यूएन ने भी अपने आप को बांट लिया और अपने आप को अलग अलग जगहों पर बांटने के बाद ये प्रूफ करने की कोशिश करी कि भाई मैं जो काम करूँगा बिल्कुल सही करूँगा। ठीक है तो तीन वो छः हैं हमारे महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद, न्यास परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और सचिवालय। इनके नेम आगे इंग्लिश में लिखे हुए हैं तो अब हम इनको डीपली पढ़ते हैं और फिर इसके साथ इनको समझेंगे कि ये है क्या। सबसे पहला आता है हमारा महासभा, जनरल असेंबली। जनरल असेंबली जो है हमारी महासभा, इसका निर्माण इन विचारों पर हुआ था कि भाई किस तरीके से लोगों को हमें एनालाइज करना है। लोग इन द सेंस राज्यों को, राज्य आप लोगों को मैंने बताया है political science में राज्य किसको बोलते हैं, कंट्री को, तो कंफ्यूज मत होना। तो इन्होंने बोला कि किस तरीके से हमें राज्य सभी सदस्य राज्यों को कंट्रोल में करना है, किस तरीके से उनकी आबादी को, उनकी जगहों को, उनकी सभी चीज़ों को हमें एनालाइज करना है, देखना है। क्योंकि आपने ये बात नोट करी है कि हर जगह की आबादी को करने के करने के लिए यूनाइटेड नेशन का काम होता है कि हाँ इस जगह इतनी आबादी है, इस जगह इतने मरे, इस बीमारी से मरे, ये हुआ वो हुआ, तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो वो वाली चीज़ ही यहाँ बोली जा रही है कि महासभा का काम जो था, एक अब आबादी, आकार, सामाजिक आर्थिक डेवलपमेंट, सैनिक है, पैसा है, इन सब चीज़ों को देखने के लिए रिप्रेजेंटेटिव हमने किस किसे रखा, महासभा जनरल असेंबली को, ठीक है। अब जनरल असेंबली को तो रख दिया, फिर इसकी जो पावर थी ना वो ये थी, आर्टिकल दस में बोला गया, मतलब यूनाइटेड नेशन के आर्टिकल दस में बोला गया कि भाई ये जो है हर चीज़ पे प्रश्न भी कर सकता है और हर चीज़ पे आंसर अपने मर्ज़ी से भी दे सकता है। पूरे पूरे संयुक्त राष्ट्र को इसको परमिशन देने की ज़रूरत नहीं है, ये अपनी मर्ज़ी से कामकाज कर सकते हैं, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य राज्यों की सहभागिता से सभी मामलों पर वाद विवाद के लिए एक मंच की भूमिका निभाते हैं। और महासभा जो है ना पॉलिटिकल और सॉरी इकोनॉमिकल और सोशल और जो हमारा न्यास परिषद है, ये ये ट्रस्टीशिप काउंसिल, ठीक है, इसके लिए ना एक तरीके से एक पूरा रिपोर्ट से तैयार करके भेजता है कि हाँ जैसे होता है ना कि अब टीचर ने अटेंडेंस लेने की जगह मॉनिटर को बोल दिया, मॉनिटर ने अटेंडेंस ली, टीचर तक गई, टीचर ने प्रिंसिपल तक पहुंचाई, तो वही काम महासभा का था। महासभा ने काम करा, ये न्यास परिषद और ये जो हमारा इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है इस तक पहुंचाया, एंड जो फैसला लेना है वो बाकी के सबने मिलकर ले लिया, ठीक है। तो ये थे हमारी महासभा, महासभा का ये काम होता है। उसके बाद महासभा के काम के साथ उनकी जो पावर्स हैं वो भी हम पता करते हैं। इंटरनेशनल पीस और सेफ्टी बनाए रखने के लिए महासभा जो है निशस्त्रीकरण के नियमों के सिद्धांत को सुझाव देती है कि भाई शांति, दुनियावी शांति बनाए रखने के लिए आपके जो ये वेपन्स वगैरह हैं इन सबको साइड में करो, क्योंकि आप भी जानते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर में या उसके बाद नाटो, सीटो, सेंटो इस सब के तहत इन सब लोगों के सभी लोगों के मतलब दुनिया में सभी लोगों के वेपन्स को ना चलाने, बेवजह ना यूज़ करने, ना कुछ करने के लिए मनादी की गई थी कि ये जो एक्ट है, ये जो निकाले गए थे एक्ट, इनके तहत कोई भी अपने वेपन्स को ना इस्तेमाल कर सकता था, ना ही टेस्ट कर सकता था। ठीक है, उसके अंदर सभी देश शामिल थे, चाहे वो इंडिया हो, चाइना हो, जापान हो, अमेरिका हो, कोई भी हो। ठीक है, दूसरा काम है इसका सुरक्षा परिषद के अधीन, मतलब उसके अंडर में किसी विवाद या मामलों को छोड़कर इंटरनेशनल शांति, मतलब इंटरनेशनल पीस और सेफ्टी से जुड़े किसी प्रश्न पर चर्चा करने से संबंधित सुझाव वो दे सकता है। मतलब जो हमारी सुरक्षा परिषद है, कौन है हमारी सुरक्षा परिषद? सिक्योरिटी काउंसिल। सिक्योरिटी काउंसिल के अंडर में, मतलब उसके विवाद और मामलों को छोड़कर वो किसी भी इंटरनेशनल पीस और सेफ्टी इन सब चीज़ों के लिए प्रश्न उठा सकता है और उससे संबंधित बातचीत भी कर सकता है। ठीक है, तीसरी चीज़ की जो यूनाइटेड नेशन का कोई भी अंग का काम हो या कोई भी पावर हो, उसे इम्पैक्ट सॉरी इफ़ेक्ट करने के लिए ये चार्टर बनाया गया कि भाई जो हमारी महासभा है वो इसमें इंटरफेयर कर सकती है कि हाँ वो ये देख सकती है कि कहाँ क्या कब कैसे और कैसा काम चल रहा है। ठीक है, तो ये महासभा का भी राइट है, मतलब उसकी पावर है। आगे है कि सुरक्षा परिषद और जो बाकी संयुक्त राष्ट्र के अंग हैं उनके द्वारा रिपोर्ट का विवेचन करता है कौन? महासभा, कि भाई तुम सारे आकर महासभा को रिपोर्ट दो। और महासभा ऐसा नहीं है कि महासभा नहीं देगा, क्योंकि मैंने अभी पीछे बोला कि महासभा देगा, महासभा बिल्कुल देगा, लेकिन इन सब का जो मेन हेड सा बना दिया गया है वो महासभा बनाया गया है कि भाई आप लोग आओ महासभा में, ये सब रिपोर्ट्स वगैरह कि कब कहाँ क्यों कैसे क्या चल रहा है वो सब चीज़ें आप यहाँ पर देकर जाओ। ठीक है, और इसका काम एक ये भी है कि मतलब परमानेंट रूप से नहीं, लेकिन वैसे ही अस्थायी रूप से सदस्यों को चुन सकता है और अपने पास बिठा सकता है, परमानेंट रूप से नहीं बिठा सकता है। अब आती है आपकी सुरक्षा परिषद, सिक्योरिटी काउंसिल। देखो सिक्योरिटी काउंसिल में ना फिफ्टीन सदस्य, पंद्रह सदस्य होते हैं और यूके, चीन, फ्रांस, रूस, रूस और अमेरिका इसके स्थायी सदस्य हैं, परमानेंट सदस्य हैं। ठीक है, बाकी के जो दस बचते हैं वो पांच सदस्यों के अंडर में रहकर काम करते हैं और महासभा उनको सिर्फ दो साल के लिए, अभी जो पढ़ा ना अपने महासभा कि महासभा कब तक वो करती है, महासभा सिर्फ दो साल के लिए ही अस्थायी रूप से, परमानेंट रूप से नहीं इम्प्लीमेंट करती है। ठीक है, और जो है बाकी का काम क्या कि हर सदस्य को एक वोट प्राप्त होता है कि वो वोट से ही बैठता है, ऐसी अपनी मर्जी से नहीं बैठता। और दैनिक कार्यवाही के लिए नौ स्वीकृत मतों की ज़रूरत होती है कि कोई भी काम करने के लिए पंद्रह में से नौ लोगों को परमिशन देनी ही देनी पड़ेगी, तभी जाकर वो काम कर सकते हैं। कौन? सुरक्षा परिषद। बाकी मामलों में नौ स्वीकृति की जगह पांच जो स्थायी अध्यक्ष, वो पांच जो स्थायी सदस्य है ना, उनका वोट भी मिल जाए तो सिक्योरिटी काउंसिल काम कर सकती है, ठीक है। सुरक्षा परिषद जो है उसकी कार्य प्रणाली वीटो और महान शक्तियों की एकात्मक शक्ति से जुड़ी है। वीटो क्या है आप लोगों ने पढ़ी है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, या टेलीग्राम चैनल पे जो बच्चे ज्वाइन हैं और वीडियो देख रहे हैं आप मुझे बताना कि वीटो क्या थी, वीटो पावर क्या थी, ठीक है। इसके बिना सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र का निष्क्रिय अंग बन जाएगा, जिसके परिणाम स्वरूप इसकी स्थिति और भूमिका भी समाप्त हो जाएगी। अनुच्छेद 43 कहता है, मतलब संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन का आर्टिकल 43 कहता है कि हर सदस्य इस पूरी काउंसिल का, इस पूरी काउंसिल को आग्रह पर सशस्त्र सेनाओं और आपूर्ति के लिए वचनबद्ध भी करता है, ठीक है। साथ में इन सेनाओं का निर्देशन पाँच स्थायी सदस्यों के सैनिक स्टाफ समिति करेगी, जिसमें उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो खुद शामिल होंगे, ठीक है। तो जो सुरक्षा परिषद का काम था वो ये था। अब कुछ पावर्स उसके पास क्या है कि जो यूनाइटेड नेशन के सिद्धांत और जो उसके उद्देश्य हैं, सभी गोल्स हैं, उनको इंटरनेशनल सेफ्टी और पीस के लिए बनाए रखना इस सिक्योरिटी काउंसिल का काम है। बहुत सारे विवादों का निपटारा करना और उन निपटारों में अपना जो है पर्सपेक्टिव रखना सामने, वो भी सुरक्षा परिषद का काम है। नए सदस्यों में और सदस्य ऐड करना, वो भी सुरक्षा सुरक्षा परिषद का काम है। और महासचिव जो है हमारे, उनकी नियुक्ति के संबंध में महासभा से सिफारिश करना और महासभा के साथ संयुक्त रूप से इंटरनेशनल जो हमारे वो हैं न्यायालय हैं उन सभी को नियुक्त करना, क्योंकि हमारे इंटरनेशनली जो जजेस होते हैं या फिर और भी चीज़ें होती हैं उन सभी को भी इम्प्लीमेंट करने का काम सुरक्षा परिषद का ही होता है। अब आती है हमारी आर्थिक और सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, ठीक है। इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का निर्माण जो है यूएन के सभी सदस्यों के बीच में होता है, ठीक है। सभी सदस्यों के बीच में आर्थिक और सामाजिक परिषद को चूज़ किया जाता है कि इसमें कौन क्या कब कैसे कहाँ बैठेगा। इसके अंदर 54 लोग होते हैं जो हर वर्ष के कार्यालय में महासभा की मर्जी से चूज़ किए जाते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ इस पर कल्याण की स्थितियों के निर्माण का भी दायित्व होता है, मतलब कि कल्याण की जो स्थितियां हैं हम सब की, जो एक सिचुएशन है उनका भी, उनका निर्माण कैसे होना है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, आपने भी पढ़ा है, आर्थिक और सामाजिक परिषद की, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक मतलब इंटरनेशनली इकोनॉमिकल सोशल कल्चर और आपकी एजुकेशनल हेल्थ से रिलेटेड सभी मामलों का अध्ययन जो है वो यही रिपोर्ट बनाकर देता है। कौन economic and social council report बना के देता है। और इसमें सबको मतलब ये पूरे ही पूरे जो हमारा ये स्ट्रक्चर है इसको बताने की कोशिश करता है कि हर जगह पर ये चीज़ें हो रही हैं, इतनी जगह पे इतने लोग बीमार हो रहे हैं, इतने मर रहे हैं, ये है वो है एंड ऑल थिंग्स, ठीक है। अब इसकी जो कुछ पावर्स हैं वो ये हैं कि इंटरनेशनली सबसे पहले तो कि भाई ये इकोनॉमिकल, सोशल, पॉलिटिकल, कल्चर और एजुकेशनल सभी चीज़ों का रिपोर्ट खुद बनाता है, खुद अपने हाथों से 54 सदस्य मिलकर बनाते हैं। एंड then उसके बाद उस पर ये फैसला किया जाता है कि अब क्या करना है क्या नहीं, क्योंकि ये चीज़ देखनी है कि कौन से देश में क्या हो रहा है। ठीक है, जो यूनाइटेड नेशन है उसके साथ जो और एजेंसियां जुड़ी हुई हैं उसकी देखरेख भी यही करता है। यूनाइटेड नेशन के जो मामले होते हैं उन पर गैर सरकारी संगठनों की भी परामर्श ये ले सकता है, एनजीओज वगैरह की परामर्श भी ये ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, न्यास परिषद आता है हमारा ट्रस्टीशिप काउंसिल। ट्रस्टीशिप काउंसिल जो है प्रदेशों में रहने वाले लोगों के हितों को एक तरीके से सेफ रखने के लिए बनाई गई है। ठीक है, इसके सदस्यों का निर्वाचन जो है ना वो महासभा करता है। ठीक है, महासभा करता है। तो उसके साथ ये वाली बात है कि इंटरनेशनली न्यास व्यवस्था की स्थापना के लिए चार्टर ने न्यास परिषद की स्थापना करी थी यूनाइटेड नेशन के अंदर, और यूनाइटेड नेशन ने ये ये वाली अपने मतलब बहुत सारे कार्यों को इनको सौंपा कि हाँ अंटन सॉरी न्याय परिषद ट्रस्टीशिप काउंसिल जो है हमारे बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखेगी। इसकी काम क्या है? इसका काम ये है कि भाई लोगों की पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और जो आपकी एजुकेशनल एंड वो है सोशल, ठीक है, उन सभी की उन्नति से जुड़े जो एडमिनिस्ट्रेटिव सवाल होते हैं ना, कि मतलब पूरा एक जैसे कि एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो है सारा सब कुछ, उसके अंदर की चीज़ों को देख रेख करने के बाद उन पर रिपोर्ट्स बनाकर सबके पास पहुंचाना, सब कौन, ये जो सारे हैं ये आपके इन सब के पास पहुंचाना, ठीक है, ये काम है इसका। ठीक है, और जो न्याय परिषद है ना वो कभी भी समाप्त नहीं हो सकती है, सॉरी न्यास परिषद। न्यास परिषद एक ऐसी परिषद है, एक ऐसी काउंसिल है कि किसी भी चीज़ में इसका पार्टिसिपेट होना बहुत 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 ज़रूरी है, क्योंकि जो काम महासभा, सुरक्षा परिषद और आर्थिक सामाजिक परिषद करते हैं वो ही सारा काम ये अकेले संभालती है, इसलिए इसका ऐड होना बहुत ज़रूरी है। आ, हमारा लास्ट सेकंड है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। ठीक है, इंटरनेशनल न्यायालय आईसीजे जो है संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च न्यायालय होता है, सुप्रीम कोर्ट जैसा होता है। इसकी जो स्थायी सीटें हैं वो नीदरलैंड में हेग में है। ठीक है, आईसीजे मतलब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पंद्रह न्यायाधीश हैं, पंद्रह जस्टिस हैं। एक राष्ट्र से दो न्यायाधीश नहीं लिए जा सकते, एक राष्ट्र मतलब एक जगह से एक ही जो हमारा जज है वो लिया जाएगा। और इनका जो निर्वाचन है महासभा और सुरक्षा परिषद, मतलब ये दोनों करते हैं। ठीक है, इनका जो हमारा चुनाव है वो ये दोनों मिलकर करते हैं। और साथ में न्यायाधीशों की जो सेवा काल है वो सिर्फ नौ वर्ष के लिए होती है, और हर वर्ष, हर पाँच वर्ष बाद उनको जो उनके मतलब वो चीज़ें होती है ना कि आ, मतलब कैसे, अभी इस टाइम मुझे नाम याद नहीं आ रहा, पेन सॉरी पेंशन पेंशन हाँ पेंशन जो है उनको हर पाँच साल बाद मिल जाती है। अब उसके बीच में अगर वो हट गए या नहीं हटे वो उनकी मर्ज़ी है, ठीक है। और फिर उनके साथ ही चुनाव भी किए जाते हैं दोबारा एक न्यायाधीश चुनने के लिए। नौ न्यायाधीश जो हैं एक पूरे कोरम बनते हैं और फिर प्रश्नों के निर्णय वो सारे मिलकर ही लेते हैं। कोई भी राज्य या गैर सदस्य राज्य भी निर्णय लेने के लिए न्यायालय के विवादों में प्रस्तुत कर सकता है। वो बोल सकता है कि हाँ हम भी आना चाहते हैं, तो ये न्यायाधीश मना नहीं करेंगे, ये बिठाएँगे उन लोगों को, ठीक है। मामले को न्यायालय के समक्ष रखने के लिए दोनों पक्षों की सहमति बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और फिर उसके बाद फैसला लिया जाता है कि भाई क्या देखना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ठीक है। इसमें आर्टिकल 38 यूनाइटेड नेशन का रखा गया। आर्टिकल 38 कहता है कि भाई न्यायालय विवादों के जो निर्णय हैं वो अलग-अलग तरीक़ों से ले सकते हैं। वो अलग तरीका है कि अलग-अलग राज्यों के न्यायाधीशों ने क्या निर्णय लिया, पहले वो सामने रखा जाएगा, उसके बाद उन सब पे बातचीत की जाएगी, देन उसके बाद जो बाकी के हमारे महासभा या फिर सिक्योरिटी काउंसिल या फिर ट्रस्टीशिप काउंसिल के लोग हैं, इन सबसे इसके बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। फिर आता है हमारा कि वो अंतर्राष्ट्रीय परंपरा और रीति रिवाजों इन सब का प्रयोग नहीं करेंगे, वो अपने धर्म को साइड में रखने के बाद ही इस चीज़ का फैसला करेंगे। अब आता है हमारा सचिवालय सेक्रेटरी सॉरी सेक्रेटेरिएट। अब ये क्या बोलता है, ये कहता है कि भाई संयुक्त राष्ट्र की, यूनाइटेड नेशन की जो पूरे दिन की सिचुएशंस हैं उसके मामले में बातचीत करना सचिवालय का काम है। इसमें 150 देश शामिल होते हैं, जिसमें औरत और मर्द पच्चीस हज़ार हैं टोटल मिलाकर, ठीक है। और इसका जो एक इंटरनेशनल स्टाफ है ना वो न्यूयॉर्क में स्थित है इसका मुख्यालय, जो पूरे पूरे दुनिया में कार्यालय और केंद्र के यूनाइटेड नेशन का दैनिक कार्यों का संचालन है। मतलब ये जो है हमारा सचिवालय, इसका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पर, न्यूयॉर्क में स्थित है और वहीं पर ही पूरे दिन की बातचीत और सब चीज़ों को रखा जाता है सचिवालय के अंदर, ठीक है। ये था आपका सचिवालय। अब ये जो आपके पूरे स्ट्रक्चर है ये मैंने डिस्कस कर लिया है। अब आता है संयुक्त राष्ट्र की कार्य प्रणाली के सिद्धांत। देखो भाई इनकी फंक्शनिंग तो आपने जो अभी पीछे पढ़े हैं ना, इन्हीं सबको खोल खोल के, मतलब जैसे अभी खोल खोल के पढ़ा है वैसे ही पढ़ लिखना है आपको कि भैया ये आर्टिकल ये बताता है, ये आर्टिकल ये बताता है, जो दो तीन आर्टिकल बताए हैं उनको डिफाइन करना। देन उसके बाद जो मैंने आपको ये छः के छः ये अभी सारे पढ़ाए हैं इनको थोड़ा थोड़ा डिफाइन करना, क्योंकि इसकी कार्य प्रणाली में इसके अलावा और कुछ भी ऐड नहीं होगा, ठीक है। राजनीतिक शक्ति एवं दुर्बलता, राजनीतिक शक्ति एवं दुर्बलता की जब बात आती है तो यहाँ पे किस चीज़ की बात होती है, इसकी पॉलिटिकल की मतलब पूरे क्या चीज़ यहाँ पर देखी गई है, ठीक है। 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था ना, तो उसकी रियलिटी सामने आई थी कि भाई अब जो है हमारा कोल्ड वॉर चलेगा, और कोल्ड वॉर चलने का मतलब है कि विचारधाराओं की लड़ाई। विचारधाराओं की लड़ाई ने क्या सबसे बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात रख दी थी कि लोग मतलब अब भैया विचारधारा है, मैं आपके बारे में कुछ सोचूँ, आप मेरे बारे में कुछ सोचो, डजेंट मैटर, विचारधारा है, आप हमारे, मैं आपके दिमाग पर रोक लगा ही नहीं सकती हूँ।
तो इस विचारधाराओं की लड़ाई की वजह से ये देखा गया कि जो पॉलिटिकल स्ट्रेंथ एंड वीकनेस थी ना उसकी, वो सामने आई थी। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यूनाइटेड नेशन जो है वो भाई पहले किसी भी काबिल नहीं था, वो था लेकिन वो अस्तित्व में नहीं था। लेकिन उसके बाद ये धीरे धीरे कि जो इसकी पॉलिटिकल कमजोरियाँ था वो तीन तरीके से सामने रखी गई थी कि संयुक्त राष्ट्र का संरचना पिछले छः दशक से ही बहुत सारा काम लीग ऑफ नेशन का था जो उसने करा नहीं था, क्योंकि वो इतनी पावरफुल थी ही नहीं, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र का जो पूरा इंटरनेशनली इंस्टीट्यूट्स थे उसके अंदर भी कदम ढंग से नहीं रखा गया था, क्योंकि ये पॉलिटिकल पावर इसके पास इतनी ज़्यादा नहीं थी, ठीक है। अब आता है हमारा नेक्स्ट संयुक्त राष्ट्र की शक्तियाँ। इसकी शक्तियाँ जो हैं, स्ट्रेंथ जो है वो यही सब है कि इसमें छह तरीके के जो हैं हमारे अंग बनाए गए हैं, अलग-अलग पार्ट्स करे गए हैं। उन अलग-अलग पार्ट्स के अंदर ध्यान से देखना ज़रूरी है कि किसने क्या काम कब कहाँ और कैसे किया है, ठीक है। उसके बाद है हमारा क्या, संयुक्त राष्ट्र की दुर्बलताएँ। संयुक्त राष्ट्र की दुर्बलताएँ कि इस संयुक्त राष्ट्र की वीकनेस क्या है। इसकी सबसे बड़ी वीकनेस है कि लीग ऑफ नेशन को कभी भी पावरफुल नहीं माना गया, ठीक है। 1945 की मौजूदगी में इसको थोड़ा बहुत पावरफुल माना गया, लेकिन उससे पहले ये अस्तित्व में होने के बावजूद भी अस्तित्व में नहीं था। इसके अंदर कोई बातचीत नहीं रखी गई, कोई चीज़ ध्यान से नहीं देखी गई कि लोग कर लें या कुछ और बात है एंड ऑल, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र का संशोधन, reforming the United Nation. Reforming का मतलब हो गया भाई, देखो आपने अभी जो पूरे छः के छः वो पढ़े हैं ना, इससे आपको पता लग गया कि रिफॉर्मिंग यहाँ पे क्यों आ रही है। अब रिफॉर्मिंग देखो हर चीज़ में संशोधन, हमारे खुद के कॉन्स्टिट्यूशन में संशोधन होते रहते हैं, तो फिर इसमें क्यों नहीं होगा। तो भाई इसका जो है ना, जो इसके निर्माता हैं सारे, जो छः के छः डिपार्टमेंट में सभी बैठे हुए हैं, उन सभी में लोगों, लोगों को लगता है कि हाँ अगर ये अमेंडमेंट करना है तो ये अमेंडमेंट होगा और होकर रहेगा। तो इसका मतलब कि इसके अंदर संशोधन होते रहते हैं, लोगों के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है उन सभी चीज़ों को देखने के बाद संशोधन होते हैं, और ये सारी चीज़ें जो कुल मिलाकर हैं आपके संयुक्त राष्ट्र को कंप्लीट करती हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो आपका यूएन जो था यहाँ पे आज फिनिश हो गया है। आई होप आप लोगों को यूएन बहुत अच्छे से समझ आ गया हो। इनकेस कोई भी डाउट हो या सजेशंस हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.